इस देश का जो मिडिल क्लास है उसके लिए पूरे साल में दो तारीखें सबसे अहम होती हैं। एक तारीख होती है एक फरवरी, जिस दिन बजट पेश होता है और उस दिन उसे पता चलता है कि उसके इनकम टैक्स में क्या बदलाव हुए हैं। और दूसरी तारीख होती है 31 जुलाई, जिससे पहले उसे अपना इनकम टैक्स फाइल करना होता है, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना होता है। लेकिन ये सारी बातें हम 23 जुलाई को बैठ करके कर रहे हैं, क्योंकि जो 1 फरवरी को आया था वो अंतरिम बजट था और इस बार 23 जुलाई को पूर्ण बजट पेश हुआ है। और इसमें भी इस बार वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने कुछ ऐसे प्रावधान किए हैं टैक्स को लेकर के कि जिन्हें समझना हमारे और आपके जैसे मिडिल क्लास के लिए बेहद ज़रूरी हो जाता है। आमतौर पर आप समझते भी होंगे, हम भी समझते हैं, लेकिन अगर कोई सीए, चार्टर्ड अकाउंटेंट, जो लंबी पढ़ाई करके इस पूरी प्रक्रिया तक पहुंचता है, वो समझाता है तो बातें थोड़ी आसान हो जाती हैं। तो चलिए वित्त मंत्री ने जो कहा है उसको थोड़ा आसान और सरल शब्दों में समझने की कोशिश करते हैं कि वित्त मंत्री ने मिडिल क्लास को क्या दिया है। तो thank you sir.
Thank you.
Manish ji, आप चूंकि चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और हिंदी में उसको कहते हैं सनदी लेखाकार, इतनी भारी भरकम भाषा होती है हिंदी में। वित्त मंत्री ने भी जो समझाया है ना, बहुत लंबे, एक घंटे से ऊपर का जो उनका भाषण रहा है, बड़ा लंबा चौड़ा रहा है। क्या मिला मिडिल क्लास को?
यहाँ पर जो आपका सवाल है, स्पेसिफिक सवाल है मिडिल क्लास के लिए, तो मैं पूरे बजट पर नहीं जाके सबसे पहले मिडिल क्लास पर।
हम्म, हाँ,
तो एक बात मैं सिर्फ इसमें कहूँगा कि हाथी के दांत दिखाने के कुछ और हैं, खाने के कुछ और हैं। क्योंकि हर किसी को लग रहा था कि टैक्स एग्जम्पशन बढ़ाया जाएगा, लिमिट को इंक्रीज किया जाएगा, eighty C, medical insurance, eighty D जो सबका लिमिट एक्सटेंड किया जाएगा। इसका लॉजिक भी ये था कि ये सब सारी जो लिमिट था, जैसे कि एट्टी सी डेढ़ लाख, आपका एट्टी डी मेडिकल इंश्योरेंस पच्चीस हज़ार, सीनियर सिटीजन के लिए पचास हज़ार और बेसिक एग्जम्पशन ढाई लाख, ये दो हज़ार चौदह पंद्रह मतलब आज से दस साल पहले ही एक्सटेंड किया गया था।
हम्म, हम्म,
और हमें और आपको पता है कि पिछले दस सालों में महंगाई कितना बढ़ा है। इवन हम कल का इकोनॉमिक सर्वे भी देख ले, जहां पर कहा जा रहा है कि पाँच परसेंट का इन्फ्लेशन है, तो दस साल में कम से कम पचास परसेंट, उस आधार पर आपने तो एक रुपया भी नहीं बढ़ाया।
हम्म,
तो इस एंगल से मैं कहूँगा कि मिडिल क्लास को कुछ भी नहीं दिया गया जो उनकी उम्मीदें थे, पहला पॉइंट। दूसरा कि ओल्ड स्कीम और न्यू स्कीम करके हम इस आज भी sitharaman जी ने कहा कि हम टैक्स को सिंप्लीफाई कर रहे हैं, लेकिन सिंप्लीफाई करने के जगह पर वो मकड़ी का जाल बना रहे हैं और कॉम्प्लिकेटेड।
और कॉम्प्लिकेट कर दिया है।
जब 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 मैंने देखा है, जब जब से मैंने टैक्स का पढ़ाई शुरू किया, जब जब भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये बोला जाता है कि हम टैक्स को सिंप्लीफाई कर रहे हैं, तो उतना ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। अब इन्होंने क्या किया कि ओल्ड टैक्स रिजीम में कुछ नहीं चेंज किया, सिर्फ न्यू टैक्स रिजीम में चेंज किया है, ठीक है।
चेंज किया।
बेसिक लिमिट वही तीन का तीन लाख रखा है, तीन से छः लाख का जो था पाँच परसेंट उसको सेवन लाख कर दिया गया और बोले कि हमने इतने हजार करोड़ मतदाताओं करदाताओं को बेनिफिट दिया है।
हम्म। वो वो कह रही है करदाताओं को, वो बेसिकली है मतदाता ही वो है।
मतदाता ही पहला पॉइंट। दूसरा, जो न्यू टैक्स रिजीम में पंद्रह लाख के ऊपर थर्टी परसेंट लगता था वो आपने एज it is ही रहने दिया। तो अल्टीमेटली, और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो हाउसिंग लोन के बारे में सोचा जा रहा था कि कुछ हाथ में मिलेगा, तो अल्टीमेटली मैं सिर्फ यही कंक्लूजन करूंगा कि मिडिल क्लास को दिखाया गया तो बहुत सारा सपने पहले कि ये चीज़ कर देंगे वो चीज़ कर देंगे, लास्ट में सिर्फ एक झुंझुना दे दिया गया।
मतलब कुछ भी मिलने के नाम पे कुछ भी नहीं मिला, क्योंकि हम भी यही देख रहे हैं कि जो टैक्स रिजीम थी, हमें उम्मीद ये थी कि एक तो छूट बढ़ेगी, दूसरा हमें ये लग रहा था कि कम से कम ओल्ड टैक्स रिजीम और न्यू टैक्स रिजीम को दोनों को मर्ज करके कोई एक ऐसा सिंपल फॉर्मूला बनाया जाएगा जिससे कि आम आदमी उसको भर सके, सीए के पास जाने की बहुत कम लोगों को ज़रूरत पड़े, जो बहुत ज़्यादा जिनके बहुत कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज हैं वो जा करके करें और खुद से लोग फाइल कर लें। ये बहुत लंबे समय से बातें करते आ रहे हैं, फिर भी हम नहीं फाइल कर पा रहे हैं, फिर भी हम नहीं कर पा रहे हैं।
हाँ, तो ये नहीं हो पाएगा। ये इन्होंने सबसे पहले अभी भी इन्होंने ओल्ड और न्यू टैक्स रिजीम अलग अलग रखा। मेरा ये कहना, जब देश एक है, आप एक बार बात करते हो सबके लिए एक कानून, तो आप इंडिया एक है, नागरिक एक है, पैसा कमाने वाला एक इंसान है, इंसान ही है, तो उसके लिए आप दो अलग अलग रूल क्यों ला रहे हो? या तो आप ओल्ड खत्म करो न्यू लाओ, या न्यू खत्म करो ओल्ड रखो। तो आपने दो अलग रा, रास्ते क्यों रखे हो? तो ये एक कॉम्प्लिकेटेड है जो हर मिडिल क्लास आज, जैसे आपको रिटर्न भरना है तो अगर आप न्यू टैक्स रिजीम में जाते हो तो फिर आपको ये एक दिमाग में आएगा, अरे यार कहीं मैं ओल्ड में जाके मेरा टैक्स तो नहीं बचेगा।
हम्म।
फिर आप दोनों स्कीम में जो टैक्सेशन का रिजीम है उसमें आप अपने आप कैलकुलेट नहीं करोगे, फिर आप किसी सीए से सहायता लोगे, ठीक है, कोई आपका यार दोस्त हो कोई रिलेशन में तो फ्री ऑफ कॉस्ट कर देगा, लेकिन अगर आप किसी सीए से कंसल्ट करते हो कुछ ना कुछ प्रोफेशनल फी चार्ज करेगा, आपको भी टेंशन, और बाद में ये पता चलेगा कि दोनों टैक्स में कंपेयर करने के बाद 2000 बच गया, तो पता चला कि उतना तो प्रोफेशनल ने पैसे ले लिए, तो फिर फायदा क्या हुआ आपको अल्टीमेटली ऑन ऑन एवरेज कुछ नहीं।
हम्म। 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 पैसे ले लिए आपसे।
तो ये कॉम्प्लिकेटेड किया जा रहा है। तो मैं चाहता हूं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से सिर्फ यही गुजारिश है कि आप इसको रियल में सिंप्लीफाई करो। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट इशू है कि capital gain, capital gain issue को आपने और पेचीदा बना दिया और लेंदी बना दिया।
और इन्होंने जो अपना एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पेश किया है उसमें साफ साफ देखिए एक ये चीज़ लिख रहे हैं कि saving up to seventeen thousand five hundred rupees, कि ये जो हमने आज टैक्स छूट दी है वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने, उससे आपके सत्रह हजार पाँच सौ रुपये बचत होगी। क्या ये क्या है ये?
ये क्या है कि जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि न्यू टैक्स रिजीम में ये बोल रहा है कि पहले तीन लाख से छः लाख के बीच में पाँच परसेंट लगता था, अब इसको इंक्रीज करके तीन लाख से सात लाख को पाँच परसेंट, तो एक लाख के ऊपर पाँच परसेंट, तो पाँच हज़ार रुपया तो ये बेनिफिट हो गया।
हम्म हम्म तीन लाख से सात लाख कर दे। हम्म हम्म हम्म
इस तरीके से इन्होंने और ये सत्रह हज़ार पाँच सौ क्यों बताया, इनको तो और पच्चीस हज़ार रुपया बचा बताना चाहिए था। रीजन क्या है, capital gain, long term capital gain exemption पहले एक लाख का होता था, अब उसको पच्चीस, एक लाख पच्चीस हज़ार इंक्रीज कर दिया गया।
पच्चीस हजार कर दिया है। हम्म
तो ये सत्रह हज़ार पाँच सौ कैसे लाया, ये तो खैर वही बताएं। अल्टीमेटली आप कहीं से इंक्रीज कर रहे हो तो उसको डिक्रीज, जैसे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के बारे में बात कर रहा हूँ, आपने बेसिक जो एग्जाम्पशन था एक लाख का उसको आपने एक्सटेंड कर दिया एक लाख पच्चीस हज़ार, लेकिन जो पहले लॉन्ग टर्म दस परसेंट लगता था उसको आपने साढ़े बारह परसेंट कर दिया।
हम्म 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 साढ़े बारह परसेंट कर दिया। हाँ नहीं नहीं नहीं, ये लिखा है यहाँ पे, लेकिन ये जो अलग से सिंप्लीफाइंग करने के नाम पे मैं और दिखा दूं दर्शकों को, ये सिंप्लीफाइंग करने के नाम पे यहाँ पे जो पीपीटी बनाई गई है उसमें यहाँ लिखा है saving up to seventeen thousand five hundred rupees और वहाँ ऊपर में छोटा छोटा लिखा है कि साढ़े बारह परसेंट आप कर रहे हैं,
ये तो नहीं लिख रहे कि मैंने इतना ज़्यादा लगा दिया। हाँ, इसी तरीके से जो हम शॉर्ट टर्म में पैसा अर्न करते हैं, जैसे एक साल से कम में हमने शेयर को खरीद बिक्री कर लिया तो पहले पंद्रह परसेंट लगता था, अब वहीं पर हमें बीस परसेंट देना पड़ रहा है।
बीस परसेंट देना पड़ेगा।
तो अल्टीमेटली आप सेविंग कुछ भी कर लो, जो आप दिखा दो, दिखाना एक अलग चीज़ है, लेकिन अल्टीमेटली कोई खास बेनिफिट मिडिल क्लास को नहीं हुआ है। अगर हम मिडिल क्लास के प्रोस्पेक्टिव से बात करें तो, और ओवरऑल बजट की बात करें तो नो डाउट कि बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा इन सेंस में है कि आपने एजुकेशन लोन, जो बहुत सारे एजुकेशन लोन था जो आज की डेट पर दस ग्यारह परसेंट चलता है, जब हम कार लोन लेने जाते हैं तो आठ साढ़े आठ परसेंट पर मिल जाता, तो उस एजुकेशन लोन का इंटरेस्ट रिड्यूस किया गया है।
तो हाँ, मैं ये पूछने वाला था कि ओ हम्म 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 हम्म
बहुत सारे ऐसे सेक्टर हैं जहाँ पर टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए और बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने के लिए इन्होंने बताया कि ग्यारह बारह इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाएंगे, तो डेफिनेटली एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा।
हाँ, बना, बनाने की बात कर रही है।
इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में कम से कम आप सड़कें तो बनाओगे, फैक्ट्रियां तो बनाओगे, फैक्ट्री चले ना चले तो बिल्डिंग बनाने में भी तो एम्प्लॉयमेंट लगेगा, तो कुछ ना कुछ बेनिफिट तो होगा ही होगा।
मैं तो इस बजट को जो कि मैंने देखा है सर, आप लोग ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे। मुझे राजनीति से दो चीज़ें इसको समझ में आ रही हैं, एक तो यूथ जिसको लेकर के पूरा बजट है, और दूसरा है बिहार। बिहार को करीब करीब इकतालीस हज़ार करोड़ रुपए के आसपास दिए जा रहे हैं, जिसमें से छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए पुल बनाने और दूसरी चीज़ों के लिए, बाकी वहाँ पे कॉरिडोर बनेगा और इंडस्ट्री बनेगी और जो भी तमाम चीज़ें होंगी। बिहार, आंध्र प्रदेश में अमरावती को बनाने के लिए अलग से पैसा दिया गया है, और यूथ को लेकर के जैसा कि आपने कहा कि एजुकेशनल लोन को फोकस किया ही जा रहा है, बाकी और भी तमाम ऐसी चीज़ें की जा रही हैं। क्या इस बजट को इस हिसाब से भी देखा जाए कि जो केंद्र सरकार चल रही है दो सहारों पे, चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार, ये उनके लिए बनाया गया था?
सबसे पहले मैं डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, कोई पॉलिटिकल एक्सपर्ट नहीं हूँ।
हाँ,
अब मैं आपके सवाल का जवाब दे देता हूँ कि जैसा लास्ट टाइम हमने देखा था कि बीजेपी अपने आप में बहुमत था, इस बार 240 है, तो कहीं ना कहीं आप नीतीश बाबू और चंद्रबाबू नायडू पर आप निर्भर हो, तो वो जो स्पेशल स्टेट का जो स्टेटस मांग रहे थे वो तो नहीं दिया जा सकता था क्योंकि उसके लिए बहुत सारे रूल रेगुलेशन है। तो ये तो हाँ, तो ये तो श्योर श्योर शॉट था कि ये बजट में दे या आगे पीछे कभी भी दे, इनको तो पैकेज देना ही देना था, ठीक है।
और वो तो मनमोहन सिंह के ज़माने में ही खारिज हो चुका था उनका पूरा।
और ये अंदाज़ा उस टाइम भी लग गया था जब सरकार बना था। सरकार बनने के बाद जिस तरीके से मंत्रालय का वितरण हुआ था, मतलब कि सारे अच्छे मंत्रालय अपने अपने पास रखे, आपका जो इच्छा आप रखो, मुझे उससे मतलब नहीं, लेकिन जनता में एक संदेश दे दिया गया था कि हम आपको कुछ पैकेज देंगे लेकिन मंत्रालय और गवर्नमेंट पर मेरा कब्जा रहेगा, ठीक है।
हाँ,
तो ओवरऑल आपने दो स्टेट को दिया, ठीक है, एक दैट इज़ अनदर थिंग, लेकिन राजनीतिक बैसाखी के कारण दिया या नहीं दिया वो एक आपका मुद्दा है। लेकिन आपने जो यूथ का सवाल उठाया, यहाँ पर कल भी प्रधानमंत्री इकोनॉमी संसद में जाने से पहले कुछ बात कर रहे थे, उन्होंने फिर से चार लोगों का नाम लिया, अन्नदाता, महिला, यूथ। लेकिन ये जो टैक्स पेयर जो मिडिल क्लास लोग हैं, मिडिल क्लास में सिर्फ जॉब वाले नहीं होते, कुछ प्रोपराइटर भी होते हैं। जैसे हम, मैं एक प्रोपराइटर हूँ तो मैं भी मिडिल क्लास में ही आता हूँ। तो मिडिल क्लास का कोई पॉलिटिशियन नाम ही नहीं लेता, उनको सिर्फ पता है कि ये तो टैक्स लेने के लिए बने हुए हैं। अदरवाइज गरीबों को आप अन्न दे देते हो, आप जैसे कि अभी टॉप पॉलिटी टॉप इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए आपने industrial corridor X Y Z सब चीज़ दे, लेकिन मिडिल क्लास को क्या दे रहे हो? कैपिटल गेन 10 से बारह, साढ़े बारह परसेंट कर दिया, 15 से 20 परसेंट कर दिया, आपने टैक्स एग्जाम्पशन में कोई कुछ ही नहीं दे रहे हो।
हम्म, छूट नहीं दी, वैसी नहीं दी कि जो रिमार्केबल हो।
हाँ, और इन्फ्लेशन हर साल बढ़ते जा रहा है और आप कोई बेनिफिट नहीं दे रहे हो, तो इसका क्या मतलब कि मिडिल क्लास उनके लिए सिर्फ टैक्स वसूल करने का जरिया है, इसके अलावा और कुछ नहीं है।
अभी हम लोग ये चीज़ें पढ़ते हैं जब सर, दो दो चीज़ें बस आखिरी, कि एक तो ये टैक्स को लेकर के, जो इनकम टैक्स को लेकर के बार बार बात होती है कि बहुत सारे इस दुनिया में देश हैं, यूएई है, बहरीन है, बहुत अच्छे अच्छे देश हैं जो बिना इनकम टैक्स के अपनी सर्विसेज चलाते रहते हैं, पूरा देश चलते रहता है। लेकिन यहाँ पे बार बार हम लोग भी जब एक बतौर पत्रकार भी जब हम लोग बजट सुनते हैं ना, शुरुआत होती है, तो हम लोग चाहते हैं कि वित्त मंत्री सबसे पहले वहीं पहुंचे जहां मेरे मन को तसल्ली मिले, और वो है इनकम टैक्स।
या
तो वो तो एंड टाइम तक जाते जाते वो धोखा दे गई आज भी।
या
दूसरा, इन्होंने जो एक ओवरऑल बजट की बात करें, देश की बात करें, इन्होंने एक फिस्कल डेफिसिट की बात की कि साढ़े चार परसेंट के आसपास हो गया है और या होने की उम्मीद है। इसको आप किस तरीके से देखते हैं जब देश इतनी तेज़ी से अर्थव्यवस्था बड़ी बनता जा रहा है, तीसरी देश की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है दुनिया की, फिस्कल डेफिसिट हमारा कम हो रहा है, लेकिन बार बार मोदी सरकार को घेरा एक बात पे जाता है कि कर्जा लगातार बढ़ता जा रहा है इनका।
आपका दो सवाल है। पहला सवाल आपका है कि डायरेक्ट टैक्स जो इनकम टैक्स है और जीएसटी है, तो अगर आप इनकम टैक्स को आप रिड्यूस कर देते हो तब भी आप ज़्यादा से ज़्यादा जीएसटी में कलेक्शन कर सकते हैं। एक मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। लेट्स एज्यूम मेरी सैलरी या मेरी आय पंद्रह लाख रुपया है, पंद्रह लाख के ऊपर मुझे टैक्स तकरीबन डेढ़ से दो लाख रुपया लगता है। मैं कहता हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दो लाख रुपया माफ़ कर दे पूरा का पूरा। दो लाख रुपया मैं क्या करूंगा? क्या मैं घर में रखूंगा? नहीं, या तो मैं बैंक में रखूंगा या कहीं ना कहीं कंज्यूम करूंगा, या तो मैं कार खरीदूंगा, गारमेंट्स खरीदूंगा, चॉकलेट खरीदूंगा, खाने पीने में कुछ ना कुछ करूंगा। तो अल्टीमेटली आप वहाँ जीएसटी रिकवर कर रहे हो। यहाँ तो आप इनकम टैक्स दो लाख हो, लेकिन उस दो लाख के ऊपर आप कितना जीएसटी रिकवर करोगे आपको नहीं समझ में आ रहा। सेकेंड, उसे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा। तो ये कहना कि इनकम टैक्स से ही हम सरकार गवर्नमेंट को चला लेंगे या देश चला लेंगे, जैसा आपने बताया यूएई, यहाँ पर डायरेक्ट टैक्स नाम का कोई चीज़ नहीं है, पूरा का पूरा इनडायरेक्ट टैक्स से ही काम चलाते हैं।
कोई चीज़ ही नहीं है। हम्म हम्म
तो ये गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि डायरेक्ट टैक्स में ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट दे सके। So middle class middle class को मैं मानता हूँ तीन लाख से पंद्रह लाख या बीस लाख तक की आय वाले व्यक्ति को मिडिल क्लास करा, उसमें महिला हो जाए, यूथ हो जाए, सीनियर सिटीजन जो भी हो जाए, मिडिल क्लास का मतलब वो है।
जो भी हो,
तो आप जितना ज़्यादा रियायत दोगे उतना अच्छा होगा। सेकेंड, जो आपका फिस्कल डिफिसिट के बारे में था, तो गवर्नमेंट एक अच्छा काम कर रही है कि पिछले पाँच छः सात सालों में फिस्कल डिफिसिट बहुत ज़्यादा नहीं हो पा रहा। हाँ, लोन लगातार बढ़ते जा रहा, तो कोई ना कोई आपको कदम लेना पड़ेगा। जब आपके यहाँ इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग हब नहीं आ रहा है, बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हो रहा, आप एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हो, तो आपको कहीं ना कहीं से उसको तो भरपाई करनी ही पड़ेगी। बस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये सोचना है, मोदी गवर्नमेंट को ये सोचना है कि हम अगले चार पाँच सालों में किस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग हब क्रिएट कर सकें या सर्विस सेक्टर में हम एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकें, सो that ये फिस्कल डिफिसिट को हम लोन के थ्रू नहीं, इनकम के थ्रू कम कर सकें।
इनकम के थ्रू कम कर सकें। लेकिन वही है कि जैसे सर्विस सेक्टर की बात, सर्विस सेक्टर की बात ही नहीं हो रही है, सर्विस सेक्टर में जनरेट करने की बात नहीं हुई, प्राइवेट सेक्टर में खूब जनरेट करने की बात हुई, प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारी रियायतें देने की बात हुई, प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारी नौकरी जनरेट करने की बात हुई। कैसे देखते हैं इस पूरे बजट को कि नौकरी जो युवाओं की बात हम लोग कर रहे थे, सिर्फ लोन की बात है या इसके जरिए जो रोजगार क्रिएशन की बात वित्त मंत्री ने शुरुआत में ही कही वो होकर रहेगा?
नहीं, इनका जो योजना है, अभी बजट आया है, अभी तो फिनांस साहिबा ने सिर्फ समरी बताया है, हमें नहीं पता।
समरी बताइए। हाँ,
जैसे उन्होंने बोला कि सोलर प्रोजेक्ट पर हम काफ़ी पैसा देने वाले हैं और उस वहाँ से बेनिफिट मिलेगा, बच्चे एजुकेशन लोन में हम इंटरेस्ट रेट कम करने वाले हैं, और उसके बाद उन्होंने बोला कि ग्यारह बारह इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनने वाला है, फिर महिलाओं के स्किल पर वो पैसा इन्वेस्ट करने वाली है, तो हाँ, जो मुद्रा लोन दस लाख था उसको बीस लाख करने वाले हैं।
एमएसएमई इसको बहुत ठीक ठाक पैसा दे रहे हैं।
तो इस तरीके से देखते हैं कि अगर ये सारी वादे सही से काम कर गया, रोड मैप अगर सही है और सही से रोड टाइम पर बन गया, तो डेफिनेटली ये जो पूरा इकोनॉमी अच्छा से चलेगा और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास ज़्यादा से ज़्यादा पैसा भी आएगा।
चलिए आखिरी सवाल, दस में से कितने नंबर देंगे इस पूरे बजट को?
इस सवाल में भी सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि अगर हम सिर्फ टैक्स पेयर के आधार पर बात करें तो एक या दो नंबर दे सकता हूँ, लेकिन ओवरऑल इकोनॉमी और कंट्री की बात करूँ तो आठ या नौ नंबर मैं दे सकता हूँ। आप कह सकते हो नौ के नौ नंबर दे सकता हूँ, दस में से नौ नंबर दूंगा मैं।
चलिए, तो मिडिल क्लास को अगर छोड़ दिया जाए तो ओवरऑल ये बजट शानदार है। जो सीए हैं मनीष कुमार जी, उनके मुताबिक आपने ये पूरी बातचीत सुनी। आपको ये बजट कैसा लगा, आपकी क्या उम्मीदें थी जो पूरी नहीं हो पाई, वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया, आप देख रहे थे Uncut.